हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, मैं राजकुमारी, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है और I hope आप भी ठीक होंगे, मैं भी ठीक हूँ। और फ्रेंड्स, कल से ही मैंने ना दो दिन हो गए मुझे अपने जो गार्डन है ये नीचे जो बनाया है मैंने गांव में ग्राउंड गार्डन, तो फ्रेंड्स इसके अंदर काफ़ी सारा काम किया है, तो वो काम करना भी ज़रूरी है और जैसे टेरेस गार्डन होता है उसमें भी करना ज़रूरी है काम को। तो मैं आपको दिखाती हूँ मैंने क्या क्या काम किए हैं, तो पूरे वीडियो में बने रहना और चैनल पर पहली बार हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर लेना। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले तो मेरे ये बाजरा देख लो आप, बाजरा कितना शानदार हो रहा है। और ये देखिए जो भी मेरे ये कद्दू की बेल है, तो फ्रेंड्स कद्दू की बेल हो या लौकी की बेल हो, जो नीचे के ये दो पत्ते होते हैं ना, इनको हटा देना चाहिए। और जैसे बढ़ते जाएंगे इसको सपोर्ट में लगा दूंगी। ये देखिए ये लौकी के हैं, ये लौकी के बाजरा वगैरह लग रहा है। तो इनके अंदर क्या है फ्रेंड्स, बहुत सारा खरपतवार था। खरपतवार क्या था, इधर इधर की तरफ पूरी जो परसलीन थी वो मैंने हटा दी है, क्योंकि फ्रेंड्स उसकी जड़ें बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी थी, इस वजह से मैंने हटा दी है। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर धनिया डाला है। धनिया को पहले दो हिस्सों में कर लिया था मैंने, दो हिस्सों में करने के बाद में मैंने उसको डाल दिया, इसको ऊपर मिट्टी डाल दी है। और और कैसे डाला जाता है धनिया, इसका मेरा डिटेल वीडियो में प्लेलिस्ट में आप चेक कर लेना। और देखिए फ्रेंड्स, मिर्ची के भी डाले हुए हैं बीज मैंने, ये देख लीजिए। और उधर का उधर दिखाती हूँ फ्रेंड्स, उधर लौकी गिलकी सेम की बेल काफ़ी अच्छी हो चुकी है। देखिए थोड़ा बाजरा की ग्रोथ भी हो गई है, क्योंकि बीच बीच पे मैंने काफ़ी सारा हटाया है इसके अंदर से। ये देखिए, तो ये देखिए फ्रेंड्स, आपको पास से दिखाती हूँ। ये देखिए सेम की बेल है इधर से, लौकी कद्दू की है फ्रेंड्स। इसमें जो हेल्दी होगा उनका निकाल लूँगी मैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये ककोड़े की बेल है बोलते हैं इसको, तो ये भी काफ़ी इसके जाल के चढ़ी हुई है। ये चोला है, ये भी बड़ा हो चुका है धीरे धीरे से। और ये देखिए बहुत सारा घास था इसके अंदर, वो मैंने हटा दिया है। और ये देखिए फोरचूला वगैरह लगा रखा है। और ये वाला पौधा है फ्रेंड्स, मुझे मिला है स्कूल, मुझे नहीं मिला, बच्चों को मिला है तो उन्होंने मुझे ला कर दे दिया है, तो इसको लगाऊंगी मैं। और ये देखिए मेरा जेड काफ़ी अच्छा चल रहा है। दो दिन से ना मौसम ऐसा अच्छा हो रहा है, पर बरसात बिल्कुल भी नहीं आ रही है। तो इधर के जो इधर की तरफ है बहुत सारी स्पेस है मेरे पास, बहुत जगह है, तो धीरे धीरे से ही मैं करती जा रही हूँ। तो यहाँ पर है ना कुछ पौधों के अंदर से बहुत ज़्यादा घास उग रहा था। इम्पोर्टेंट काम मैंने इधर किया है फ्रेंड, जितनी परसलीन वगैरह थी मैंने सबको हटा दिया है, उनको दूसरी जगह शिफ्ट कर दिया, लगा दिया है, क्योंकि यहाँ पर मेरे जो बैंगन के पौधे काफ़ी अच्छे हो गए और कुछ कीड़ों की शिकायत भी हो गई थी, तो इस वजह से मैंने हटा दिया है। और मैंने काफ़ी मेहनत कर रही हूँ आप लोगों की वजह से, क्योंकि आप लोगों का सपोर्ट मुझे चाहिए। और ऑर्गेनिक सब्जियाँ फ्रेंड्स, उनकी तो क्या ही कहना, घर की सब्जियाँ बहुत सब्जियाँ होती है अच्छी, तो दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, जितने भी बैंगन के पौधे थे मेरे, जिनमें इनमें क्या कीड़ों का अटैक हो गया था, तो मैंने जितने भी पत्ते थे वो मैंने सारे ही कट कर दिए हैं। और इनको भी हवा लगनी चाहिए, जैसे इंसान हवा लगती है उनको भी, इनको भी हवा चाहिए। पत्ते बहुत पास पास थे। और ये देखिए बैंगन बनने में भी जा रहे हैं। और ये देखिए इधर से ये है लौकी का, इधर भी लौकी है और मैंने कुछ तुलसी जी के और मरुआ के बीज डाले थे तो देखिए फ्रेंड्स वो निकल चुके हैं। ये देखिए सारे ग्रो हो चुके हैं, इधर से सब हटा दिया मैंने। ये कटिंग वगैरह अच्छी चल रही है, उधर लिली का फ्लावर खिला हुआ है, बहुत सारा घास मैंने हटाया था। तो ये देख लीजिए ग्रोथ तभी जाकर होगी, ये देख लीजिए, ये देखिए अब जाके मेरा थोड़ा गार्डन ठीक ठाक हुआ है। और ये बाजरा फ्रेंड्स इसमें से भी काफ़ी सारा निकाल दिया मैंने, गैया को डाल दिया है। और ये देखिए मैं आपको एक चीज़ दिखाती हूँ। ये फ्रेंड्स मैंने एक ही पौधे मेरे गुड़ेल का पौधा था, उसी में से मैंने कटिंग लगा दी है फ्रेंड्स। और कटिंग की है ना, मैं वीडियो बना नहीं पाती क्योंकि मैं अकेली हूँ यहाँ पर इस वजह से। तो तीन कटिंग मैंने लगा दी है, तो दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स एक कटिंग ये लगी हुई है, एक कटिंग ये लगी हुई है। दो दो इंच आपको है ना मिट्टी के अंदर दबानी है। तो ये देखिए इधर से, और ये जो गुड़ेल का पौधा है फ्रेंड्स ये दूसरा वाला है, ये सिंगल पैटर्न वाला है। तो देखिए फ्रेंड्स नीचे की ब्रांच हटा दी है तो अच्छे से ऊपर ग्रोथ हो जाएगी। और इसका ऊपर से मैंने पिंच कर दिया है इसका मुंह, तो साइड ब्रांच निकलने लग जाएगी काफ़ी अच्छे तरीके से। ये देखिए, और बैंगन के बीज वगैरह मैंने डाले हुए हैं देखते। और ये देखिए फ्रेंड्स मेरा उधर मोगरे का है, जैस्मिन का, तो वो भी चल रहा है। इधर देखिए काफ़ी सारा ये एलोवेरा लगा हुआ है। और फ्रेंड्स एलोवेरा का भी है ना जो फर्टिलाइज़र बनाकर इनमें आप कर सकते हो फ्रेंड्स, वो मैंने आपको आगे वाले वीडियो में बताऊंगी। तो देखिए फ्रेंड्स इधर की तरफ है ना जो इतना परसलीन इतना फैल चुका था, इतना घना हो गया था कि उसने मतलब अपना जंजाल ही फैला दिया था, तो मैं मैंने हटा दिया है। और बोगनविलिया है फ्रेंड्स, बोगनविलिया की भी मैं कटिंग है ना जो जैसे ही इसकी लंबी लंबी ब्रांच हो जाएगी इसको भी काट कर मैं सारे है ना चारों तरफ फैला दूंगी। जितने भी पौधे चांदनी का है, कनेर का है, चंपा का है, और सबकी कटिंग इसी तरीके से लग जाती है। बस ये है कि ब्रांच थोड़ी सी है ना जो स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए, थोड़ी मोटी होनी चाहिए, जैसे पेंसिल होती है उतनी बड़ी मोटी होनी चाहिए, तब जाकर आप उसकी कटिंग लगा सकते हो जब अच्छे से चलेगी। देखिए ये लिली का पौधा भी डूबा हुआ था उनसे, परसलीन से। परसलीन अभी काफ़ी सारा अभी हटाया नहीं है मैंने, थोड़ा थोड़ा काफ़ी अच्छा बढ़ जाता है। ये देखिए, ये देखिए लिली का। और इधर दिखाती हूँ आपको फ्रेंड्स, एक लिली का फ्लावर आज भी खिला हुआ है। और ये देखिए मेरी गिलकी की बेल बीच में लगी हुई है, इसको सपोर्ट लगा दूंगी। और ये देखिए बोगनविलिया काफ़ी अच्छी खिल चुकी है, तो ये देख लीजिए कितना अच्छा लग रहा है। और अब जाके कनेर में है ना जो अब फ्लावरिंग ज़रूर होगी। और ये देखिए फ्रेंड्स मेरी चांदनी का फ्रेंड्स सूख चुका है, इसकी ब्रांचों को कट कर कट नहीं करा था मैंने। ये देखिए गर्मी से सूख चुका था, ये देखिए।
गुलाब का है, गुलाब का भी चलने लग गया है। बस ये कि खरपतवार होती है, उसको हटाना हटाना ज़रूरी है। और बोगनविलिया तो काफ़ी फैलेगा फ्रेंड्स, इसको तो मैं यहाँ से भी बाद में हटाऊँगी, फ़िलहाल मैंने यहीं रख रखा है। और ये देखिए चंपा का, और ये देखिए नींबू का, ये तीन तीन साल का होने वाला है पौधा। और ये देखिए लिली का, ये फ्रेंड्स कल मॉर्निंग में खिल जाएगा। और ये देखिए भिंडी की पौध मेरी है ना जो बड़ी बड़ी हो गई है, इनको शिफ्ट करने का टाइम आ गया है, थोड़े एक दो दिन में करने वाली हूँ। और ये देखिए नीम का पेड़ है तो काफ़ी सारे नीम के पौधे उग चुके हैं। और कल वाला ये लिली का खिला हुआ है। उधर भी काफ़ी सारे पौधे पौधे हैं, देखिए साइड साइड से लगाए थे मैंने, सब हरे हो चुके हैं। और ये देखिए चांदनी का डबल चांदनी का पैटर्न का। तो फ्रेंड्स गार्डन में फ्लावर प्लांट भी ज़रूरी है होना। और ये देखिए, ये पता नहीं फ्रेंड्स किसका है, ककड़ी का है, क्या है क्या है, ये पता नहीं है मुझे। और फ्रेंड्स मैं एक पौधे को है जो मैं लेके आई थी, उसे सेंजन की फली बोलते बोलते हैं और इंग्लिश में पता नहीं फ्रेंड्स उसको मोरिंगा बोलते हैं। तो उसका पौधा मैंने लगा दिया था, फिर बिल्कुल डंडी उसकी सूख चुकी थी और वो देखिए उसका पौधा आने जो निकल के ग्रो हो चुका है और मैं पहचान चुकी हूँ वही प्लांट है। तो दिखाती हूँ। फ्रेंड्स मेरी मेहनत ख़राब नहीं गई है, मुझे मिल चुका है। बस ये है कि थोड़ा थोड़ा सा गीला ज़्यादा हो रहा है इधर तो पेड़ रखने में प्रॉब्लम आती है। ये देखिए, और ये बाजरा वगैरह इनको सबको मैं हटाती जा रही हूँ। अच्छा अच्छा होकर रख लूँगी, ये थोड़ा बहुत गैया वैया को डाल देती हूँ। ये देख लीजिए, तो ये देखिए, और ये छोटा सा पौधा लेकर आई थी, कोटा से लेकर आई थी फ्रेंड्स इसको मैं। ये देखिए घास वगैरह कितना हो रहा है। और देखिए फ्रेंड्स कोई बेल वगैरह होती है तो इसके जो नीचे के पत्ते होते हैं उनको हमेशा कट कर देना चाहिए। ज़मीन से टच होंगे तो थोड़ा सा क्या है कि फंगस का इनका डर रहेगा। अब ये देखिए किसकी है मुझे इतना पता नहीं है। और बीच बीच में काफ़ी सारा घास उगा हुआ है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये निकाल देना चाहिए। देखिए, और ये है मेरा बेलपत्र का। और देखिए फ्रेंड्स कल इतनी सारी परसलिन वगैरह हटाई है मैंने, इतनी सारी, पूरी सी बहुत सारी। देखिए बेलपत्र काफ़ी अच्छा हो गया है मेरा बेलपत्र। और ये देखिए फ्रेंड्स बाजरा बाजरा पता नहीं क्या क्या उग रहा है ये।
मुझसे एक बहुत बड़ी गलती हो गई है तो मैंने क्या है कि मक्का के, छोले के सब एक जगह डाल दिए थे जल्दबाजी में, इतने घने हो चुके हैं। तो इनमें से जैसे ही मुझे टाइम मिलता जाएगा वैसे ही मैं इन्हें इनको दूर दूर शिफ्ट कर दूँगी और काफ़ी सुंदर लग रहा है हरा भरा। मतलब इतनी गर्मी हुई थी इस साल भीषण, अब जाके थोड़ा हरियाली हुई है। ये मतलब पास पास बहुत ज़्यादा लगा हुआ है। तो इसमें से क्या है कि फ्रेंड्स मैं सेफ्टी से निकाल कर इनमें से पौधे अलग करूँगी। और ये देखिए, अभी कीड़ों का अटैक ज़्यादा होता है तो इसके अंदर है ना फ्रेंड्स नीम की पत्तियाँ है, अदरक है, हरी मिर्ची है, इनका एक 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 पेस्ट बनाया जाता है जो जिससे छिड़काव करूँगी मैं। तो फ्रेंड्स उसका वीडियो मैं आपके साथ में शेयर करूँगी। ये देख लीजिए। देखिए फ्रेंड्स क्या कीड़ों का अटैक अभी इस टाइम बरसात में बहुत ज़्यादा होता है। तो फ्रेंड्स मैं बिल्कुल ऑर्गेनिक तरीके से आपको बताऊँगी घर में कैसे बनाया जाता है। अदरक है, लहसुन है, हरी मिर्ची है, इनको नीम की पत्तियाँ मिलाकर उबाल कर उनका एक एक अच्छा सा एक वो लिक्विड बनता है, तभी इनमें छिड़काव करते हैं। दो तीन बार छिड़काव करने से वो कीड़े मर जाते हैं। तो उसका वीडियो भी मैं आपके साथ में शेयर करूँगी और ऑलरेडी मैंने डाल रखा है तो आप मेरी प्ले लिस्ट में ज़रूर चेक कर लेना। तो देखिए कितना हरा भरा खेत लग रहा है। खेत जैसा ही हो गया है। देखिए कितने प्यारा लग रहा है। ये देखिए उधर देखिए, ये बाल्टी वगैरह ये सब रखा हुआ है। ये देखिए। चलते हैं इधर वाली जगह पे, दोनों तरफ़ ही काम चल रहा है मेरा। तो इधर वाले भी पौधे भी काफ़ी, इधर भी कर रही हूँ फ्रेंड्स, मैं बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है मुझे। तो यहाँ पर पौधे की ग्रोथ दिखाती हूँ आपको, दिखाती हूँ। देखिए बारिश तो कल कल दो दिन हो गए बारिश नहीं आई है, मौसम तो बन रहा है। और ये देखिए सेम के सेम के तीन चार पाँच पौधे लग चुके हैं, उधर गिलकी के, लौकी के लगा रखे हैं, वो भी आपको दिखाऊँगी। और ये गंवार के बीज है, थोड़े जल्दी जल्दी में मैंने फास्ट फास्ट डाल चुकी हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स सबको मैं अच्छे से सेटल करूँ, थोड़ा टाइम लगेगा मुझे। ये देख लीजिए, मक्का भी डाली है इधर, देखिए मक्का भी दूर दूर है। तो ये देखिए, बीज वगैरह डाल रखे हैं धीरे धीरे निकल रहे हैं। देखा। तो फ्रेंड्स जितनी भी बेल वाली सब्ज़ियाँ, उनके है जो ये वाली जाली है, इसके यहाँ मचान बनाकर और अच्छे से इनको सपोर्ट दे दूँगी। और लौकी पे, गिलकी पे, इन पे करेले पे, इन पे थ्री कटिंग करने के फ़ायदे भी हैं तो वो आपके आने वाले वीडियो में मैं शेयर करूँगी ज़रूर से। और अभी फ़िलहाल मेरी मेहनत चल रही है, थोड़ा सा अभी थोड़ा वक्त लगेगा, उसके बाद मेरा गार्डन परमानेंट बहुत अच्छा हो जाएगा यहाँ का। फ्रेंड्स फ्री में ही एक चीज़ की सब्ज़ी का, सब्ज़ी की बेल लगी हुई है और उसको मैंने काफ़ी संख्या में मैंने हटा भी दी है, जिसे ककोड़ा बोला जाता है, उसकी सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है। तो मैंने इधर का हिस्सा साफ़ किया था। बस यही है कि प्रॉब्लम फ़र्स्ट बार में जो बनाया जा रहा है तो यहाँ पर क्या है, घास फूस थोड़ा ज़्यादा है तो वो हटाती जा रही हूँ धीरे धीरे से। तो देखिए यहाँ पर कुछ एरिया सही किया है, यहाँ पर परसलिन वगैरह लगाई है। दिखाती है मैंने फॉर्चुला परसलिन वगैरह इधर लगा दी है, क्योंकि इन्हें फ्रेंड्स यहाँ पर वेल वाली सब्ज़ियाँ है तो इनको भी फ्लावरों की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि हमारे फ्लावर फूल होंगे तभी आएँगे, पॉलिनेशन का काम करेंगे धीरे। और ये देखिए ये देख लीजिए, ये देखिए गिलकी का, देखिए। देखिए फ्रेंड्स इतना सारा घास, इधर भी जाल वाल लगा रखा है मैंने। ये देखिए, ये मेरा पेड़ है और ये देखिए इतना जंगल ही जंगल हो रहा है, घास वास बहुत सारा उग चुका है, ये देख लीजिए। और ये बोल रहे हैं फ्रेंड्स ये ककोड़े की बेल है ये, तो यहाँ से इसको पिंच कर देती हूँ, देख लीजिए, तो साइड ब्रांच निकलने लग जाएगी, देख लीजिए। देखिए फ्रेंड्स इनका ऊपर का मुंह पिंच कर रही हूँ मैं, ये क्या है साइड ब्रांच निकल जाएगी तो मुझे क्या है कि एक सब्ज़ी और फ्री में मिल जाएगी, मुझे मशक्क़त नहीं करनी पड़ेगी। तो ककोड़े की सब्ज़ी काफ़ी अच्छी लगती है, ये देखिए, ये देखिए फ्री में ही मिली है मुझे। और ये झाड़ वगैरह है, इनको कटिंग कटिंग करूँगी फ्रेंड्स, थोड़ा टाइम जैसे मिलता जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स इतनी खरपतवार हो रही है, ये देखिए, ये देख लीजिए। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो इतना ही है। अगर आज का मेरा वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करके आप पूछ सकते हैं किसी भी सब्ज़ी के बारे में या किसी प्लांट के बारे में, तो आपको मैं जवाब भी दूंगी। तो देख लीजिए अब परमानेंट मेरा गार्डन बनने जा रहा है काफ़ी मशक्क़त के बाद। तो friends thank you, bye bye.